चौथा प्रकरण।
ऐसी कहानी सुने अब हिंदी में तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकॉन तो दबाना ना भूले।
गुरु अष्टावक्र द्वारा ज्ञानियों के विषय में जो कुछ कहा गया, उसके उत्तर में जनक जी कहते हैं। हन्तात्मज्ञस्य धीरस्य खेलतो भोगलीलया, न ही संसारवाही के मूढ़ सह समानता। दैवयोग से प्राप्त भोग्य पदार्थों को सुख संतोष से भोगना ही आत्मज्ञानी विवेकशील मनुष्यों का स्वभाव बन जाता है। भोग विलास में लिप्त मूर्ख मनुष्यों की भोग लीला से उनकी तुलना नहीं की जा सकती। प्रारब्ध कर्म के भोग में कष्ट होने पर भी ज्ञानी धीरता से क्लेश सह लेता है, जबकि अज्ञानी मूर्ख अधीरता के कारण क्लेश भी असहनीय बना लेता है। यत्पदं प्राप्स्यवो दीनाः शक्राद्याः सर्वदेवताः, अहो तत् स्थितो योगी न हर्षमुपगच्छति। अत्यंत ऐश्वर्यशाली इंद्रादि देवता भी जिस व्यवहारिक आत्म प्रधान जीवन पाने में असमर्थ होकर निराश हो जाते हैं, उस उच्च स्तरीय जीवन को पाकर भी ज्ञानी अत्यधिक सुखी होने का अभिमान कदापि नहीं करता है। उसके लिए आत्मसुख से बड़ा कोई सुख नहीं होता, जो उसे नित्य प्राप्त होता है। तज्ञस्य पुण्यपापाभ्यः स्पर्शो ह्यन्तर्न जायते, न ह्याकाशस्य धूमेन दृश्यमानापि संगतिः। आत्मज्ञानी व्यक्ति जीवन में पुण्य पाप की राह में गुजरता हुआ भी ठीक उसी तरह उनसे लिप्त नहीं होता, जैसे धुएं से आच्छादित होने पर भी धुआं कभी आकाश का अंग नहीं बनता। आकाश स्वच्छ ही रहता है और धुएं से अंततः असंग रहता है। जैसे ही आत्मज्ञानी का पाप पुण्य के साथ कोई संबंध नहीं होता। कोष्टक। आत्मवेदम जगत सर्वज्ञात यान महात्मना यदृच्छया वर्तमान तम निषेधुक्षमेत कः। समस्त जगत वस्तुतः आत्मतत्व प्रधान है और बाह्य रूप मिथ्या प्रतीति मात्र है। यह जानने के बाद आत्मज्ञानी जो कुछ करता है, वह सब अंतःकरण की स्वतः प्रेरणा से करता है। उसके कार्यों से बाहर के विधि निषेध बाधक नहीं बन सकते। अब्रह्मस्तंभ पर्यन्ते भूतग्रामे चतुर्विधे विज्ञस्य ही सामर्थ्यमिच्छानिच्छा विविजने। ब्रह्मा से तृण पर्यंत सब प्रकार के प्राणियों से भरे हुए संसार के सब काम किसी अदृश्य शक्ति द्वारा संचालित हो रहे हैं, किसी की इच्छा या अनिच्छा से नहीं। इच्छा और अनिच्छा का विसर्जन आत्मज्ञानी पुरुष ही कर सकता है। अतः वही सुखी है, क्योंकि उसे न तो कोई इच्छा है, न अनिच्छा। आत्मानमद्वयं कश्चिज्जानति जगदीश्वरम यद्वेति तत्स करोति न भयं तस्य कुत्रचित्। आत्मज्ञानी ही द्वैत भाव के न होने के कारण सबसे अधिक निर्भय रहता है, किंतु अद्वितीय आत्मस्वरूप जगदीश्वर के सच्चे स्वरूप का ज्ञान विरले महात्मा को ही होता है। वह जो कुछ करता है, सत्य से ही प्रेरित होकर करता है। ये कार्य वह निर्भय होकर करता है, स्वार्थ अथवा लोकापवाद के भय से कतई नहीं। अतः वही सच्चे अर्थों से सत्कर्म करता है। इस तरह ये प्रकरण समाप्त होता है।